है है तो चले है स्वूरू करते है इस वीडियो में ग्रेडरिय समोज mày नहीं होंगी सबसे पहले छीज तो सबसे पहलेSn tomb लोग थोड़ा सा मीडिया गुरी समझ लेते हैं ठीक है देखिए ये मेरा मेरे पास ये फोल्डर यहां पर अवेलेबल है तो इस फोल्डर में मैं बना रहा हूँ ये मेरे इंडेक्स फाइल है ये मेरे ऐसेश फोल्डर है इसमें फॉल्डर ये सार इतीन वाइल से और इसमें मैं रूजान मेडिया बनाने वाला मिडिया क्या होती है तो media queries एक तो आप max width डाल सकते हो या फिर min width डाल सकते हो ठीक है तो basically यह mobile first approach है तो mobile first responsive grid system में बनाना चाहता हो custom तो इसी लिए मैं use करूंगा minimum width ओके तो यहाँ पर देखिए हम इने 4 breakpoints डालें और मैं पहले आपको media queries समझाता हूँ यह काम करती कैसे है ठीक है तो एक काम करेंगे यह media.css जो है हम लोग यहाँ पर इसको link करेंगे हमारे html के अंदर ठीक है यह हमारा html है इसका मैं path copy कर लेता हूँ यहाँ पर जाके paste कर देंगे ठीक है आपको यह color मिल जाएगा मैं अभी बताता हूँ अभी समझाता हूँ आपको देखिए यह काम कैसे करता है यह लिखा है ना 123 नंबर यहाँ तक आपने लिखा है आपने एक काम करते हैं मैं निकाल देता हूँ सभी चीज़े ठीक है अब refresh करता हूँ मैंने simple सा लिखा है media.css और मैंने लिखा है मेरे body को आप background color rate दीजिए simple है अभी इस CSS में इसको क्या समझ में आ रहा है देखें यहाँ पर यह link हो गई है और यह color भी आ रहा है ठीक है तो इसका मतलब ही आप क्या करिए आपका जो resolution है आपके PC का जो resolution है जो 0 से start होगे जितना भी high resolution आपके PC का है वहां तक आप यह body का color background रेड अपलाई कीजिए यह यहाँ पर काम हो रहा है देखें अभी हम लोग अगर F12 दबाएंगे हमारे का keyboard पे और F12 के बाद देखें यहाँ पर यह icon मिलदा आपको toggle device का यह on करना है आपको तो on कर 20 से आप देख सकते हो या फिर नीचे जाके देखोगे तो भी आपको ready दिखाई देगा लेकिन minimum जो होता है वो 320 होता है तो यह क्या कर रहा है 320 से लेके देखें यह number आपको देखना है हमेशा ठीक है तो यह number 320 से आगे तक जाता हूँ जितना मेरा मेरे PC का resolution 1366 है तो यह यह यहां तक जा रहा है तो जीरो या 320 से लेके 1366 तक देखिए background रेड ही apply कर रहा है ठीक है ठोड़ा साम लोग media query पहले जान लेते काम कैसे करती है तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ at the rate media आपको पता है media query लिखने का तरीका उसको ऐसे ही लिखते हैं media और इसके अंदर लिखूंगा मैं minimum width यानि कम से कम width आप क्या रखिए 576 रखिए ठीक है तो मैं 576 रखता हूँ तो मैंने क्या लिखा minimum width 576 लिखा और इसके अंदर मैं लिखूंगा body का background color जो आप क्या करि था तब तक वो क्या कर रहा था 0 से लेके आगे तक वो रेड दिखा रहा था लेकिन जैसे मैं यहां पर लिखता हूँ आप क्या करिए 576 से green apply करते चाहिए तो यह जब आगे जाएगा धीरे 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 जैसे 575 क्रॉस होगा तो देखिए यहां पर मैं 575 डालता हू तो 575 तक 0 से लेके 575 तक आपको रेड दिखाई देगा करेक्ट जैसे आप इसके आगे जाओगे तो देखिए आपको यह green apply होते जाएगा करेक्ट आगे तक जितना आपका resolution है बात क्लियर है सिंबल सा काम करता है media queries कौन सा वाला main width वाला मैं max width की बात नहीं कर रहा हूं max width opposite काम करता है दूसरा अलग काम करता है वह मैं आपको किसी और वीडियो में इसके वीडियो में अलग से बनागे लिखाऊंगा लेकिन इस में हम लोग custom grid system बनाने वाला है और वह भी mean width based बनाने वाले क्योंकि हम mobile first responsive बनाने वाले है ठीक है यानि mobile पहले दिखना चाहिए फिर आगे सारे चीज़ी जाएंगे तो यह क्या हो रहा है यहां स इसके आगे और कुछ लिखा नहीं है अब जैसे मैं यहां पर लिखता हूं 576 के आगे और मैं डालता हूं breakpoint 768 यहां पर आप क्या करिए कि आप एक काम करें इसको orange डाल दीजिए तो मैं refresh करता हूं तो देखिए जैसे अब 768 देखिए यह 576 के अंदर है अब यह 576 के आग तो इसके आगे भी वो क्या करते जाएगा orange ही डालते जाएगा correct clear अब मैं फिर से copy paste करता हूं यहां पर डालता हूं 992 ओके refresh और 992 में लिखता हूं कि इसका color होना चाहिए purple ओके अब मैं refresh करता हूं 992 के जब आगे जाओंगा resolution तो यह आपको purple continue करते जाएगा ठीक है समझ म आ रहा है अब मैं और एक media query लिखता हूं इसके आगे आप करिए क्या 1200 के आगे आप और कोई color डाल दीजी या बली या कुछ भी कोई भी color blue color डाल दीजी चलो blue color मैं refresh करता हूं अब मैं जैसे 1200 के आगे जाता हूं तो यह उसको blue color डालते जाएगा 1200 से आगे तक बात clear है तो यह काम करती है media queries अभी इसका मतलब क्या है इसमें आप जो भी CSS अपलाए करोगे तो यहां से लेके आगे तक वही दिखेगी जब तक वही same CSS आप यहां पर override नहीं करते बात समझ में आ रही है यह काम करता है minimum width media queries और यह logic है और इस logic को लेके आगे लेके जाके हम लोग grid custom grid बनाने वाले है ठीक है तो एक तुक बात clear होगे कि यह यहां से यह सारी चीज़े mobile है फिर यहां पर 576 से आगे है फिर यह 768 है 992 है फिर आगे 1200 है तो यह सारी चीज़े clear है अभी हम लोग 12 column के लिए आगे बढ़ेंगे 12 column के grid बनाना start करेंगे तो उसके लिए मैं यहां पर यह on करते हूं और इसको मैं निकाल देता हूं इसके अभी कोई जरूरत नहीं है media.css की अभी हम लोग सीधे grid system बनाना start करेंगे तो मैंने क्या बोला कि आपको grid system बनानी है ठीक है तो 12 column grid system बनाने के लिए 12 columns को width apply करनी पड़ेगी ठीक है तो वो क्या होगी तो सबसे पहले हम लोग columns बना लेते चलो मैं लिखता हूं mobile में मैं कुछ media queries अभी तक लिख नहीं रहा हूं मैं simple सा लिख रहा हूं mobile में मेरे पास एक container रहेगा एक container flood रहेगा और एक column रह रहेगा इतना ही मैं सिर्फ अभी लिख रहा हूं तो मैं फिलाल एक काम करते हैं फिलाल पहले columns लिख लेते चलो तो मैं चाहता हूं कि मेरे mobile के column के classes के नाम होंगे call-1 से लेके call-12 तक यह मैंने decide कर लिया ठीक है तो इसको मैं copy कर लेता हूं comma डालेंगे paste इसको 2 करूंगा comma paste 3 comma paste 4 sorry 4 comma paste करेंगे 5 comma paste करेंगे 6 comma paste 7 comma paste 8 comma paste 9 comma paste 10 ठीक है फिर comma paste 11 और comma paste 12 ठीक है तो यह सारे मेरे classes होगे call-1 से लेके call-12 तक अभी देखिए मैंने आप थोड़ा सा ध्यान जीजिए मैंने इसको कहां पर लिखा है ना मैंने यहां पर कुछ media queries डाली है ना कुछ डाला है मैंने simple सा open लिखा है open लिखने का मतलब है यह अभी 0 से लेके आगे तक जहां तक अपका resolution है वहां तक apply होगा तो मैं इसको देना चाहता हूँ क्या simple सा क्या करिए इसको भाई आप float कर दीजिए float lift अभी मैं इसको width apply करूंगा याने जो यह सारे मेरे floats होने चाहिए यह तो मैंने पहले decide कर लिया और दूसरी चीज़ अभी मैं जो decide करने वह सारे column की width decide करने वह तो column की width कैसे decide करते है 12 column grid बनाने के लिए तो इसके लिए मैं calcium open करता हूँ यहाँ पर देखिए कैसे calculation करना है मैं आपको अभी बदा दा हूँ आपको 100 लेना है और divide करना है 12 से क्यूंकि मुझे 12 column width चाहिए इसलिए मैं 12 से divide करना हूँ यह divide करने के बाद आपको एक amount मिल जाता है जो है 8.33 इसको आपको simple सा copy करना है और यहाँ पर call-1 मे उसको डाल देना है max width या फिर width डाल दोंके तो भी चलेगा कोई issue नहीं है और इसको percentage में डालना है यह सिर्फ ध्यान में रखना है आपको ठीक है तो आपने column 1 की width यहाँ पर mention कर डाली खतम ठीक है यह हो गया आपके column 1 की width अब क्या करना है एक काम करते इसको copy paste कर लेते पह लेता हूं इसको 2,3,4,5,6,7,8,9 ओके इसको 10,11 और यह 12 अब क्या करना है अब column की width कैसे हम लोग decide करेंगे यानि कैसे निकालेंगे वो मैं दिखाता हूं तो पहले वाले column की जो हमें width मिली है उसी को copy करना है और multiply करते जाना है दो से दो से नहीं मतलब दूसरी column की width अगर चाहिए तो multiply by 2 करना है simple देखे मैं paste करता हूं multiply by 2 करता हूं तो यह आपको width मिल जाती है second column की और यहां पर जाके paste कर देना अगें यह वाली जो 8.3 थी इसको copy कर लेना है पहले वाले column की width वापस paste करना है और multiply by 3 3 क्योंकि 3 column की मुझे width चाहिए इसलिए multiply by 3 करना है simple तो आपको मिल जाएगा 25 ओके अभी चौदे column की width चाहिए तो simple यही repeat करना है और कुछ करना नहीं है simple paste कर रहा हूं मैं into 4 यह मिल गया मुझे 33.33% ओके फिर एक बार मैं यह copy कर लूँगा 8.33 यहां पर paste कर दूँगा multiply by 5 ठीक है मुझे मिल रहा है 41.66 तो यह है column 5 की width ठीक है again copy and paste into 6 आपको मिल जाएगा 50 तो यहां पर जाके simple सा 50 लिखना है 50% है आपकी call 6 की width again इसको paste करना है multiplied by 7 करना है तो यह आपको मिल जाएगा 58 something something again इसको copy करना है multiplied by 9 करना है क्योंकि 8 हो गया sorry 7 हो गया अब 8 करना है multiplied by 8 तो आपको मिलेगी 66.66 यहां पर paste करना है again इसको copy करेंगे multiplied by अभी करेंगे हम लोग 9 ठीक है paste into 9 75% मिल जाएगा इसको 75 करना है again इसको copy करना है again यहां पर जाना है into 10 करना है okay तो यह आपको 10th column की width मिल जाती है simple फिर एक बार इसको copy करेंगे multiplied by 11 करना है तो यह 9991.something कुछ मिल जाती है और यह 100% मिलेगी आपको देखिए okay तो यह देखिए आप 100% ही मिलती है चाहिए तो आप फिर एक बाद देखिए कर लो paste करके into मैं करता हूं 12 तो यह आपको 100 मिलेगा यानि 100% तो यह आपकी column की आपको 12 column की width मिल जाती है और इस तरह से grid system में 12 column grid system बनाते है correct ओके बस यह हो गया लेकिन अभी इसको responsive कैसे बनाया जाए यह तो simple grid system हो गई ठीक है यह perfectly काम करेगा आपका perfectly कोई issue नहीं है सब कुछ सही तरीकी से काम करेगा लेकिन यह हुआ क्या है यह अब 0 से लेके आगे तक apply हो रही है अभी मुझे क्या करना है responsive मुझे responsive में grid system बनानी है तो इस वज़े से अभी सारी चीज़े करनी है तो जैसे इसलिए मैंने आपको थोटा सा पहले media queries का जो flow था वो बताया जैसे हम लोग ने देखा था media.css में उसी तरीके से logic apply करना है तो देखिए यहाँ पर क्या होने वाला है मेरा जैसे मैं html में जाता हूँ for example मैं आप यहाँ पर देखोगे मैं पहले चलो लिखता हूँ call-12 लिखता हूँ चलो ठीक है मैंने लिखा call-12 क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या है मेरे पास एक से लेके 12 तक मेरे पास column है और यह सभी को float किया हुआ है और सभी में अलग- और float सभी को है ठीक है तो यह float left करेगा और यह columns उनके width apply करते जाएगा जो number आप यहाँ पर डालोगे तो मैंने यहाँ पर number डाला है 12 देखिए मैं h1 डालता हूँ थोड़ा सा test कर लेते हैं यहाँ पर और इसमें थोड़ा paragraph डाल देंगे कुछ भी और यहाँ पर एक से इसको तोड़ा अच्छे से लिख लेते इस इस एक paragraph और मैं यहाँ पर refresh करूंगा तो देखिए मैं जैसे इसको नीचे लेके जाता हूँ 320 में ओके तो देखिए 320 में देखिए यहाँ पर अपने लिखा है call-12 तो यह 12 क्या करता है यहाँ पर देखिए मैं refresh करता हूँ 320 से हम लोग देखेंगे जैसे हम लोग ने media queries देखी उसी तरह से यहाँ पर 320 से यह देखिया यहाँ पर 100% उसको अपलाई हो जाती है करेक्ट देखिए यहाँ पर अभी क्यूंकि मैंने उसको कंटेनर वगेर कोई चीज़े कुछ भी चीज़े डाले नहीं है डाली नहीं है इस वज़े से इसलिए वो सारे चीज़े यह ऐसा कुछ दिखा रहा आपको यह आगे लेकिन ध्यान दीजिए यह जो क्लास है यही अपलाई होते जा रहा है ठीक है तो अभी यह हुआ क्या है यह कौल ट्विल जो है यह 0 से लेकर आगे तक आपको सेम क्लास अपलाई करेगा लेकिन मैंने क्या कहा आपको रिसपॉंसिव ग्रिड बना नहीं घ्रीड रिक बनीग रिकला करें अब यही सेम चीज मैं कॉपी करोंगा और मैं में मेरे media queries में डालोंगा, देखे, मैं यहाँ पर डालता हूँ media, और यहाँ पर यह सारे change होंगे correct, वो क्या change होंगे मैं आभी आपको बताता हूँ तो मैं लिखता हूँ यहाँ पर minimum width 576 क्योंकि breakpoint मैं यही से start करने वाला हूँ और यहाँ पर मैं paste कर दूँगा, खीक है और मैं नाम डालता हूँ हाइफन SM, ठीक है अब मैंने SM डाल दिया, अब क्या होगा जब आप HTML में लिखोगे call-sm, ओके हाइफन 6, अगर मैं 6 लिखता हूँ, ठीक है तो यह क्या करेगा, यह जो class है वो 0 से 576 तक अपलाए करेगा फिर उसके आगे उसको यह मिलेगा, तो यही class वो अपलाए करते जाएगा यानि ओवर्राइट करेगा, देखिए मैं आभी आपको दिखाता हूँ आपर कहाँ पे था यह, ओके, तो call-sm 6 जो है यहाँ पर देखिए आगे जाते हो, अभी पर 575 में हूँ, इसलिए देखिए यहाँ पर call-dwell का यह class अपलाए हो रहा है, तो मैं अभी इसके आगे जाता हूँ, तो देखिए automatically sm6 के classes अपलाए होते हैं, यह आपको आभी दिखाएं देखिए कि इसके अंदर ना container है, ना row है, यह सारी चीज़े हमें लिखनी है, बट यहाँ पर class यहाँ से change हो रहा है, तो यहाँ से आगे मुझे paste करनी है, और यहाँ पर लिखना है 768, और यहाँ पर sm का मुझे करना है md, ठीक है, मैं करूँगा, इसको लिखोंगा md, symbol, तो क्या करेगा, जब आप यहाँ पर लिखोगे, call-md, यहाँ पर मुझे चाहिए, ठीक है, तो यह क्या करेगा, इसके बाद यह column पकड़ते जाएगा, दीखिए, अब यहाँ रिफ्रेश करता हूँ, फिर एक बार आपको रिफ्रेश करके दिखाता हूँ, रिफ्रेश क्योंकि देखिए, मैंने यहाँ पर media queries में क्या लिखा है, 768 के बाद अगर इस में से कोई class आप लगाते हो, तो यही class apply करना है, यह मैंने लिखा है, simple है, बात clear है, तो वो class इस पर override करेगा, बारा के बाद 6 ले रहा है, वो 6 के बाद 4 लेगा, अब 4 कैसे लेगा, देखिए, यहाँ पर मैं अगर 768 के बाद जाता हूँ, तो मैं 767 पर जाता हूँ, त देखिए, जैसे मैं 576 के आगे जाता हूँ, देखिए, MD वाला class on हो जाता है, correct, तो यह बात समझ में आ रही है आपको, देखिए, यहाँ पर क्या होता है, यह 760, देखिए, यहाँ पर MD था न, तो देखिए, यहाँ पर 576 वाला बंद हो जाएगा, यह SM6 वाला, और नीच इसका मतलब है, 768 के आगे यह वाला class मैंने लिखा हुआ है अंदर, और आप 768 ब्राउजर के आगे हो, इस वज़े से यह class दिख रहा है, simple है, तो इस थरे से काम करती है, media queries, तो वैसे ही, इसके आगे मुझे डालना है, मान लो, देखिए, 576 होगया हमारा, फिर 768 होगया, फिर इसको मैं और एक बार इसको कॉपी करूंगा, और इसको दो बार हम लोग पेस्ट करेंगे, एक बार यह है, 992 के लिए, और दूसरा जो है, 1200 के लिए, ठीक है, लेकिन इसमें भी classes हम लोग change करेंगे, 992 के लिए हमें लिखना पड़ेगा, दिखे क्या, यहाँ पर MD था तो यह MD मुझे अलग करना पड़ेगा, MD से LG करना पड़ेगा, यानि large devices के लिए, ओके, तो large के लिए मैं लिखता हूँ LG, ठीक है, तो मेरा जो 992 से है, वो सारे LG के classes apply होते जाएंगे, और 1200 से जो है, वो सारे मेरे, यहाँ पर लिखना है हमें XL, यानि extra large, XL, ओके, तो 1200 के ब याने apply होते जाएंगे, देखिए, अब मैं यहाँ पर, MD हो गया मेरा, अगेन मुझे call-LG, मुझे यहाँ पर सिर्फ दो रखना है, तो मैं यहाँ पर refresh करता हूँ, तो देखिए LG 2 जो है, यह LG 2 का काम कप करेगा, जब आप 992 के आगे जाओगे, तो मैं 991 में जाता हूँ, तब तक वो MD का ही class apply करा, देखिए, MD 4, जैसे आगे जाता हूँ, देखिए, class change हो जाता है, LG 2 apply करने लगता है, तो यह width उसकी apply होने लगती है, जो number अपने डाला है, 2, यहाँ पर क्या 4 नमबर दा, यहाँ पर 2 नमबर दा, यहाँ पर 6 नमबर दा, यहाँ बारा नमबर दा तो यह सारे जीज़े वो container के बाद और अच्छे तरह की से आपको समझ में आ जाएंगे, वो हम लोग दिरे दिरे डालेंगे आगे जाके, तो फिलाल थोड़ा हम लोग columns पे काम कर लेते हैं, ठीक है, तो अभी LG के बाद मैं चाहता हूँ कि Excel में, यानि एक्ट्रा लाज में वो अगें 12 हो जाए, 100% हो जाए, यानि मैंने 12 नंबर डाल दिया है, 12 नंबर क्या करता है, 100% का काम करता है, सभी media queries में, सिर्फ class के नाम अलग है, Excel है, किसी का LG है, किसी का MD है, तो इसको मैंने लिख दिया 12 होना चाहिए, 100% होना चाहिए, इस वज़े से यहाँ पर क्या हो है, जैसे मैं 1200 के आगे जाता हूँ, देखें, यहाँ अबर Excel हो चुका है, अभी हम लोग बाके की चीज़े करेंगे, जो कि यह काम, responsive का काम हो चुका है हमारा, बट कुछ चीज़े करने पड़ेंगी, ताकि यह सारे columns ठीक तरह किसे दिखाई दे, तो इसमें और एक है, देखो, मैं बताता हूँ, जैसे हम लोगने columns के लिए सारे चीज़े की, वैसे ही मुझे container के लिए करना पड़ेगा, तो मैं चाहता हूँ कि container जो है, मेरा 0 से लेके 576 तक 100% दिखाई दे, तो मैं 576 के ऊपर लिख रहा हूँ, ठीके, container को, कि आप क्या करिए, इसको width 100% द user में बताता हूँ, फिलाल इसको मैं copy कर लेता हूँ, और मैं 576 में जाता हूँ, इसको paste कर देता हूँ, देखिए, मैं 576 में इसकी width चेंज कर दोंगा, correct, media queries का flow आपको समझ में आ रहा है, ये उपर जो लिखा है, ये सारा mobile है, इसके आगे जो लिखा है 576 में, वो 576 से लेके 768 तक है, correct, और ये सारी चीज़े वैसे ही आगे बढ़ते जाती है, तो इसमें 576 में मेरा container fit हो जाना चाहिए, सही तरीगी से, और इसमें दोनों बाज जो में मेरे padding जाने वाली है, container में, इस वज़े से यहाँ पर जो width होंगी, मैं फिलाल 576 लिख देता हूं, लेकिन ये width जो है, ये 30 pixels से minus होगी बाद में, वो मैं क्यों minus होगी, वो मैं आपको बाद में बताता हूं, फिलाल हम लोग इसको copy page कर लेते, और वो ही width दाल देते, ठीक है, इसमें 576 है, तो 576 डाल दी मैंने, इसमें 768 है, तो हमें 768 डाल दी है, इस container की width ठीक है, क्योंकि मुझे container का जो class है, वो fix width रखना है, ताकि वो 1200 pixel, याने desktop तक 1200 pixel की width अपलाई करें, याने fix width अपलाई करें, fix width और 100% width आपको शायद पता होगी, मैं ठीक है, कोई व तो फिलाल मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर, देखिए, यहाँ पर मैंने क्या किया है, मैंने mobile में container को 100% करते है, याने 0 से लेके 576 तक यह 100% दिखाई देगा, container, 100% का काम करेगा, फिर यह आगे जाके, यह media query में 576 है, इसलिए 576 दिया हूँ, फिर 768, फिर यह और फिर 1200, तो चलिए इसको थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं, इसको टेस्ट करने से पहले, इसको container को मुझे और एक चीज देनी पड़ेंगी, जो है, padding left 15px, ओके, और padding right 15px, ओके, और यही चीज मुझे, row में, sorry, column में भी देनी है, तो यह थोड़ी सी चीज़ें हम लोग पहले कर ल मैंने क्या किया यहां पर, देखिए, मैरे पास मैंने कहा था, मैरे पास दो types के container होने वाले है, एक container जो fix width handle करेगा, याने जो मैं अभी लिख रहा हूँ, यह fix width, सभी media queries में, इसमें fix width नहीं होगी, because इसमें मुझे 100% ही चाहिए, इसलिए मैं यह नहीं नहीं लिखूंगा, देखिए, मैं यह क्यों नहीं लिख रहा हूँ, मैंने अभी आपको बताया कि मैं यह निकालने वालाओ, temporary लिख रहा हूँ, यह मुझे निकालना है, क्यों, because, मुझे क्या चाहिए, 576 से आगे से container में width अपलाए होनी चाहिए, जो media queries की width है, उससे 30 pixels कम, क्यों, क्योंकि यह नहाँ पर देखिए, मैंने container को right और left से 15-15 pixels की spacing दिये है, याने padding अपलाई किये, तो अगर इसकी 576 अगर आप इसमें लिखते हो, ठीक है, तो इसमें 30 pixels की width ज्यादा बढ़ जाएगी, इस वज़े से मैं इसको minus करूँगा, और वो perfectly इसके अंदर दिखाई देगा, इसी ल ठीक है, तो ये 546 width हो जाएगी, ऐसे ही मुझे इसका भी करना है 768, 768 minus 30 pixels, ओके, तो 768 minus 30 हो जाती है, 738, ओके, वैसे ही इसको भी कर लेंगे, 992 में, जैसे 992 minus 30 pixels होता है, 962, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, 962, और इसमें भी 1200 में, 1200 minus 30 होता है 1170, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा 1170, ठीक है, तो यह सभी में मैंने 30 pixel काम कर ली है, because मेरे container को जो है, padding जो है, वो 0 से लेके आगे तक same रहने वाली है, देखिए, मैंने padding किसी की भी override यहाँ पर की नहीं है, मैंने सब की max width override की है, समझ में आ रहे हैं बात, max width override करते जा रहा हूं, मैं आगे सिर्फ class name change करके, यही logic है, ओके, तो जैसे मैंने container को लिखा है, same मेरा दूसरा container आने होले है, उसका नाम है container fluid, जो काम करेगा 100% का, यह भी 100% का ही काम करेगा, मतलब देखिए, अगर आप यह नहीं लिखोगे, container मैं लिखता हूं यहाँ पर container, और मैं लिखता हूं container fluid को, आप क्या करिए, width 100% लिखी है, अगर यह लिखते हो, तो भी कोई problem नहीं है, अगर नहीं लिखोगे, तो भी default में, जो default browser behavior होता है, वो div में क्या करता है, अभी लिखते time तो आप ऐसे लिखोगे न, कि ऐसे लिखोगे, div class container, तो div class container लिखा, और 0-576 में उसको अगर class नहीं मिलता है, तो वो क्या करका, div पकड़ेगा, और default browser behavior जो होता है, वो display block का काम करता है, तो वैसे भी आपको यह 100% लिखने के आप ज़रूरत नहीं है, अगर लिखते हो तो अच्छी बाते नहीं लिखोगे, तो भी कोई problem नहीं है, तो मैं यहां से इसको निकाल लेता हूँ, ठीक है, तो वैसे भी 0-576 container और container float दोनों 100% का काम करेंगे, यह fix हो गया, ठीक है, दूसरी चीज, यहां पर margin left auto होगा, और यहां पर margin right auto होगा, क्योंकि margin 0 auto करने से क्या होता है, एक div जो होता है, वो center में आता है, ठीक है, यह तो बात आपको पता है, तो यह दोनों classes भी 0 से लेके आगे तक ऐसे ही रहेंगे, इसलिए मैंने इसको mobile में लिखा हुआ है, यह mobile से same रहेंगे, correct, यह clear है, तो यह क्या करेगा, यही सारे classes आगे लेके जाएगा, container वाला, यहां पर, यहां पर लिखा नहीं है, लेकिन यही class आगे अपला होगे, यहां पर इस ही लिखा है, यहां पर लिखा हुआ है, तो आपका flow पता है, आपको 0 से लेके आगे तक जाता है, तो यह 0 है, यह यह वाला, और यह यहां पर लिखने के आपको जोर्व नहीं है, यह 4 class यहां पर apply हो रहे है, उसके साथ और एक apply हो रहे है, जो extra है, width 546, लेकि तो मैं सबकूल्स और इसे में मोबाइल के लिए तो यहाँ पर भी मैंस沒有 ऐसे में किया है । लेकिन ध्यान रखिए वो float lift mobile के लिए था और यह float lift जो है यही से होगा 576 से वो नीचे से नहीं होगा call SM1 correct है तो यह नीचे से नहीं होगा तो इसका क्या होगा फिर नीचे तो यह नीचे सीधी बात है इसको कुछ मिलेगा नहीं तो यह again default browser style लगेगा याने display block हो जाएगा य जब आप यहाँ पर लिखते हो यहाँ पर आपने call SM याने जो call लिखा ही नहीं call 12 और सीधा SM से start किया है correct तो यह जो लिखा था इसके जगे तो कुछ काम होना चाहिए right तो मैं call 12 भले नहीं लिखा हूं call 12 का मतलब कहा 100% लेकिन मैं call 12 नहीं लिखता हूं तो भी 100% ही रहेग याने 100% दिखाई देगा correct अभी देखिए सारी चीज़े आपको समझ में आ जाएंगी दीरे दीरे तो फिलाल यह हमारा हो गया container और container flood अभी कुछ और चीज़ें हमें लिखनी वाकिए तो यह काम करेंगे यह जो default चीज़ें हैं वो सारी हम लोग उपर लिखेंगे सबसे ट star is to after याने star मेरे जितने भी elements से उसके बाद में और मेरे जितने भी elements से उसके पहले इसलिए मैं before लिख रहा हूं उन सभी को यह CSS अपलाई को लो कौन सी वाली box sizing border box ठीक है और इसके mozilla और इसका chrome safari का हम लोग यह भी करेंगे prefix भी add करेंगे आपर moz लिखेंगे और इसको लिखेंगे webkit ठीक है यह सारी चीज़े आप अपलाई करो यह तो हो गया हमारा दूसरी चीज़ हम लोग ने की जो container में हमें करना था ठीक है अब इसके बाद row एक करना पड़ेगा हमें ठीक है एक row डालना पड़ेगा जो रू आने वाला बीच में container और columns के बीच में एक row इसके बाद और एक चीज़ मुझे लिखनी पूटेंगी रो इसके बाद में भी मुझे सारे चीज़े clean चाहिए अगर मैं row के नीचे और एक row डालता हूं तो कुछ problem नहीं आने चाहिए इस वज़े से मैं यह चीज़ लिख रहा हूँ और वो है row is to after ओके और row is to before फिर container के लिए भी मैं तीन चीज़े हमेशा डालूँगा एक तो है container दूसरा container fluid और तीसरा row ओके तो मैं row के लिए after before डाला तो वैसे ही मैं container के लिए भी after and before डालूँगा ओके तो container is to before और container fluid flowid is to after और container-flood is to before तो इन सभी के लिए भी मैं एक चीज़ डाल रहा हूँ उसका नाम है display block यहाँ पर डिस्प्ले टेबल डाल सकते हो कुछ भी डाल सकते हो वो आपके उपर डिपेंड करता है मैं क्या चाहता हूँ कि अगर मैं एक row डालता हूँ HTML के अंदर मान लो कि मैं यह सारी चीज़े देखे हमारा structure हमेशा ऐसे होने वाल है container के अंदर एक row आएगा और फिर यह सारी चीज़े आएंगी आपके जो columns है वो सारी चीज़े अंदर आएंगी पहले आपको यह container डालना है फिर रो डालना है फिर आपके columns डालना है क्यों क्योंकि हमने वैसे grid system बनाई है flexible और nested डालना चाहता हूं ठीक है तो यह row के बाद यह row अगर मैं डालूंगा तो यह mess ना हो जाए कही इस वज़े से मैं क्या लिख रहा हूं इस row के बाद याने row is to after या फिर row is to before याने इस row के पहले या फिर इस row के बाद क्या होना चाहिए display block रहना चाहिए तो ब्लॉक होगा तो क्या होगा इस row के बाद ही यह row दिखाई देगा या फिर इस row के पहले ही यह row दिखाई देगा यह चीज मैंने यहां पर लिखी हुई है simple है चीक है अब और एक चीज इसी के साथ और एक चीज मुझे ज़रूरी लगती है वह हम लोग लिखेंगे row is to after य याने इन सभी के बाद में हमेशा clear रहना चाहिए क्या clear रहने चाहिए सारे floats clear हो जाने चाहिए तो floats clear होने के लिए हमारे पास CSS available है उसको कहते है clear both तो जैसे अभी मैंने एक row डाला तो row के बाद मैंने क्या लिखा है row के after हमेशा clear हो जाने चाहिए floats अगर है कहीं पर भी तो वो सारे चीजी clear होती जाएंगी इसके after फिर आपने row डाला again again row के बाद और है कुछ तो वो भी सारे clear होती जाएंगे अगर आप container है तो आपके पास container के बाद और एक container डाल रहे हो तो container के बाद भी जुसरा container जब डाल रहे हो तो इसके बीच में अगर किदर floats है या फिर कुछ है डिस्प्ले ब्लॉक वगएर सारे चीज़े clear हो जाएंगी देखिए यह भी container के बाद डिस सही तरीके से आपको दिखाई देने लगेगा इस वज़े से यह सारी चीज़े लिखनी बहुत जरूरी होती है जबी भी आप कोई grid system कस्टम grid system बना रहे हो ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते हैं अभी बस तो यह सारी चीज़े main होती है और इसमें और extra अगर कुछ डालना है तो आप चलिए मान लो और एक चीज़ मैं कर सकता हूँ अगर row कभी कभी आपको row के margins मुझे निकालने होते है तो मैं उसके लिए भी एक class अलग से बना सकता हूँ तो मैं लिखता हूँ row hyphen no hyphen margins यान row की margins आप निकाल दो खतम किजिए उसकी margins तो यहां पर लिख सकते हो margin hyphen left zero कर दीजिए और margin hyphen right zero कर दीजिए यानि row पे जो यह जो margins है यह वाली minus जो लगी है वो आप zero कर दीजिए कभी कभी आपको zero करने की ज़रुरत पढ़ती है तो symbol चाहे यह class copy करना है और आपके row के आ तो वह depend करता है situation पे आप लेकिन यह class इसलिए मैंने जान पूछ के थोड़ा सा class extra डाल दिया तो आप use कर सकते हो और एक चीज़ है अगर इस row में कभी कभी आपने बहुत सारे classes डाले हुए यानि बहुत सारे columns है मेरे ख्याल से चलो मानलों दो columns है यह six और six है तो इस columns के columns क सब आपन गररने वए कि नहीं है चलो वो पैले अप्लाइ कर लेते सभी columns के लिए जो common css होने वाली तो मैं क्या करता हूं सभी columns पहले copy कर लेता हूं ठीक है यह मेरा mobile वाला column है प ठीक हैं तो इसको यहां पर डाल देता हूँ और मिसको ब्रैकट डाल देता हूँ के अब मैं डालूँगा एसे जो मेरा 5700 में जो कॉलन है उनके नाम के ये कॉला सैंप से लेके मेरे पास है उनले क्उले को को कि देखिए मैं यहाँ पर जा रहा हूँ और यह call 12 के बाद comma डालता हूँ और यहाँ पर जाके paste कर देता हूँ तो यह दूसरी line आ गई इसके बाद मैं और comma डालता हूँ मैं paste कर देता हूँ यह मेरा MD वाला होने वाला है ठीक है comma again paste यहाँ पर LG आएगा comma paste excel आएगा ठीक है अभी एक एक करके हम class के नाम चेंज करने देखिए यह correct है यह line चेंज करने है मुझे call SM वाली इसको डालना है MD मुझे 6 7 8 9 10 11 12 इसको डालना है मुझे MD ओके तो यह हो गया मेरा MD फिर इसमें आएगा LG तो इसको भी हम लोग ठोड़ा चेंज कर लेते 7 8 9 10 11 12 इसमें आएगा LG ओके अभी थोड़ी ज़र में बताता हूं मैं क्या कर रहा हूं इसमें आएगा XL यह सारी 6 7 8 9 10 11 12 और इसमें मैंने डाला XL और इन सभी को मैं क्या कर रहा हूं एक common CSS apply कर रहा हूं कि मेरे grid system के जितने इसमें भी columns है उन सभी columns को यह CSS apply होनी चाहिए यह लिख रहा हूं मैं और वह CSS है padding-left 15 pixels padding-right 15 pixels होनी चाहिए और इसमें position जो है वह रिलेटि होनी चाहिए और चलो मानलो minimum height इसकी चलो हम लोग 1 pixel रख देते ठीक है तो इन सभी columns में मैंने क्या किया जो भी मेरा mobile वाले columns है फिर यह SM वाले है फिर MD वाले LG वाले Excel वाले चितने भी media grid में जितने भी columns है आप देखे मैंने लिखा है 0 में हाँ यह ध्यान में मैं रखना है इस वज़े से मैंने common class बना डाला है अब मैं जाके यहां पर देखे refresh करता हूं तो सभी लोगों को proper padding apply हो जाएगी देखे और सारी चीज़े अभी ठीक से काम करने लगेगी और अभी फिर एक बार मैं आपको तोड़ी दिर में सारी चीज़े explain करूँगा ओके तो यहां तक त पैडिंग लेफ्ट और पैडिंग राइट फंद्रा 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 इसली है ओके तो वो कभी-कभी मुझे जरूरत पड़ सकती है अगर मैंने आप रो लिखा है तो के अंदर मेरे कॉलम्स है ठीक है तो यह SM भी है MD भी है LG भी है एक्सल भी है तो इसके अंदर जितने और उसका नाम मैं लिखता हूं मान लो रो नो पैडिंग लिखते है चलो पैडिंग और इसमें मैं लिखता हूं अट्रिबुट लिखते लास ओके क्लास को हम लोग स्टार डालेंगे इस इकवल टू दो कोट्स डालेंगे और उसमें लिखेंगे कॉल हाइफन और यहाँ प यह मैंने क्या लिखा है, मैंने एक class लिखा है, इस का मतलब है, एक simple सा class लिखा है और क्लास के अंदर, याने अगर मैं ये class कॉपी करके यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है, तो इस row के अंदर तो इस row के अंदर, ये attribute के, ये class के नाम से, कितने भी अगर div available होंगे, याने नाम available होंगे, तो देखें, यहाँ पर class, हाइफिन, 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 ये सारे चीज़े, तो इन सभी के padding's आप क्या करिए, padding 0 कर दिजिए, left, right, left, 0 कर दिजिए, क्योंकि इन सभी columns को क्या है, padding available है, इ उस situation में आपको सिर्फ ये वाला class जाके आपके row में डाल देना है, तो वो row के अंदर जितने भी columns होंगे, उन सभी columns की padding 0 हो जाएगे, right और left वाली, clear है, ये होने के लिए, ये class लिखा है मैंने, simple, तो ये थोड़ा सा extraordinary था, और ये सारे default चीज़े है, ये हमेशा लिखनी है जब भी आप grid system बनाते हो, तो ये I hope ये सारे चीज़े आपको यहाँ पर समझ में आई होंगी, और ये common चीज़े है, जो हर एक column में apply होनी है, सभी columns को मैं right और left padding देना चाहता हूँ, ओके, और ये row मैंने आपको बताया, यहाँ पर minus 15 pixel ही क्यों apply हो है, देखिए मैं आभी आपको बताता हूँ, समझाता हूँ, यहाँ पर देखिए कभी भी आप जबी भी grid system ये बना रहे हो, bootstrap 3 की बना रहे हो, यहाँ फिर कोई भी grid system बना रहे हो, तो जैसे bootstrap 3 में कैसा होता है, container होता है, container row और columns होता है उसके अंदर, और यही columns होता है, ठीके, सिर्फ जो mobile मे मैंने लिखा है call hyphen number, यहाँ पर hyphen number के बजाए hyphen axis hyphen one होता है, bootstrap 3 की बात कर रहा हूँ, लेकिन अभी हम लोग custom बना रहे है, तो custom में यही number आप यूज करना है, तो देखे मैं यहाँ पर चलो और एक बार में दिखाता हूँ, यहाँ पर call hyphen one लिखा है मैंने, refresh, ठीके, तो मैं आपको row समझा रहा था, row में, row वो margins क्यों होती है, ठीके, जो 15 pixel वाली, माइनस 15 pixel वाली, ठीके, ठीके, थ्वड़ा सा यह markup कम कर लेते, तो ठीके कंटेनर रखेंगे हम लोग और यहाँ पर हम लोग एक ही row रखेंगे, ठीके, simple, life simple करते, ठीके, तो यह container है हमारा, इसके अंदर यह row आगया, हमेशा आपका structure सेम होने माला है, ध्यान रखेंगे, जबी आप website बनाओगे तो पहले आप container डालोगे, container या फिर container float डालोगे, ठीके, container float आपका 100% का काम करेगा, वो धोड़ी दिन में आपको बता दाओ, container में आपका पहले row आएगा, और row के मोबाल में वो one वाले width इतनी कम width कोई ने डालेगा, तो चलिए, तो मैं फिलार उसको क्या करता हूँ, one के बजाए 12 डाल दीता हूँ, refresh करता हूँ, अभी देखिए, यहां पर container है, फिर row है, फिर column है, ध्यान दीजे, अभी यहां पर देखिए, क्या डाला है, call-12 डाला है, ठीक है, अब हाइफिन 12, हाइफिन 12 डालने से, यहां पर क्या हो रहा है, देखिए, एक सेकर, यहां पर, इसको मैं 100% कर देखा हूँ, पहले, ओके, ठीक है, यह देखिए, यह call-12 के जोनों साइड जो padding दिखाई दे रही आपको, correct, जो भी आपको, यहां पर जो padding दिखाई दे रही है, green color दिखाई दे रहा है, वो इसकी padding है, okay, right और left में, देखिए, यहां पर common class में apply होती है, right और left में padding अपलाए होती है, तो इस वज़े से वो उतनी space ले लेता है, और container में भी, देखिए, यहां पर आपको दिखाई देगा, दोनों साइड से green यहां पर दिखने handle करने का काम करता है, यानि अगर मैं इसको row नहीं डालूंगा, तो वो थोड़ा 15 pixel आगे चला जाएगा, हमारे columns आगे चले जाएगे, तो यह handle करने के लिए बीच में row होता है, और वो minus 15 pixel, minus कर लेता है, यह जो 15 pixel है, और इसके 15 pixel, दोनों adjust कर लेता है, और इनको, container को और column क row एक level में लेके आता है, समझ में आरे बात, इसलिए यह row use किया जाता है, और दूसरी बात है, इसके row के बाद अगर कोई दूसरा row डालना है, तो वो सारे चीजे हम लोग ने handle की हुई है, यहाँ पर clear boot और display block, इस वज़े से हम हमेशा एक row बीच में use करते हैं, ताकि चीज में, अब देखिए, तो यह सारी चीजे होती है, और इस तरह से आप grid system मना सकते हो, ओके, अभी इसमें, ओके, तो यह excel हो गया, यह सारी चीजे सही है, यह जैसे काम करने चाहिए वैसे काम कर रही है, ठीकिन अभी थोड़ा सा मुझे पहले एक बार थोड़ा test करके भी देखना होगा, तो देखिए, यह हमारा था, यह हमारा mobile है, तो mobile में जैसे मैंने यह float किया है, और यह सारी width यह mobile में apply होने वाली है, correct, उसी तरह से यह 576 से apply हो रही है, और यह 576 से और यह सारी चीजे 766 से इस तरह से apply हो रही है, तो starting में जैसे मैंने आपको media query का flow बताया, बस वही flow है और उस तरीकेसे सारी चीज़े काम कर रही है तो फिला थोरा सा हम यहाँ पर जाके चेक कर लेते है कि यह सारी चीज़े काम सही से कर रही है कि नहीं तो मैं काम करता हूँ इस container को हम लोग क्या करेंगे देखिए यहां पर हम लोग थोड़ा सा एक markup लिख लेते हैं चलो एक काम करेंगे इसको मैं delete मार देता हूँ और यहां पर यह तो आपको समझ में आ गया है ठीक है तो मैं यहां पर use करूंगा call-sm-4 चलिए 4 मैं use करता हूँ मैं क्या चाहता हूँ कि mobile में 100% हो जाए इसलिए मैं SM use कर रहा हूँ देखिए जैसे मैंने आपको कहा अगर आप direct यहां पर लिखते हो hyphen 4 तो यह आपकी 4 वाली width अपलाए करेगा mobile से ठीक है यहां पर मैं लिखता हूँ heading और इस paragraph में लिखेंगे थोड़ा सी text lorem ipsum से लेते ह अनलग lorem ipsum में जाएंगे और यह वाली text उठाएंगे यहां से यहां तक और मैं यहां पर जाके refresh कर देता हूँ तो यह मेरी call 4 की width अपलाए होगी देखिए यह सही तरीकी से काम कर रहा है लेकिन मुझे call 4 नहीं चाहिए मुझे क्या चाहिए call-sm-4 चाहिए अब मैं यहां के लिए आपका 100% का काम करने लगेगा क्यों 100% का काम कर रहा है because जैसे मैंने कहां यह 576 से आगे तक काम करता है यह मतलब call-sm-4 क्योंकि आपने call-sm-4 जो class है वह आपने 576 के अंदर लगाया हुआ है ठीक है तो यह call-sm-4 यहां से start करेगा और आगे तक वही width apply करते जाएगा देखिए अब आगे मैं जाता हूँ 576 से भी आगे देखिए यह sm-4 ही apply होते जाएगा correct यह 100% है because mobile में उसमें यहां पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा है तो इसको क्या समझ में आ रहा है कि यह div जो है इस div पे जो class लगा है वो काम कर रहा है 576 के आगे से तो इसको browser को समझ defy में सिफ due ही काम कर रहा है तो due default browser में क्या काम करता है display block का काम करता है देखिए यहां पर लिखा हुआ है यह user agent style sheet का मतलब ब्रावजर style apply हो रही है यानि इसको कोई class apply नहीं हो रहा है हम लोग ने कोई class नहीं लगा है यहां पर इस वज़े से तो यह sm जो है वो काम करता है 576 से यहां पर आप 576 करोगे तभी वो देखिए उसकी width apply कर रहा है यहां पर भी आपको समय में आ जागा अब यह 576 से आगे यह वही continue करते जाएगा ठीक है अब मैं क्या करता हूँ इस html में जाके एक काम करते है इसको copy करेंगे और तीन बार डालता हूँ मैं देखिए 3 बार यानि यह पहला हो गया SM4 यह दूसरा हो गया और यह तीसरा हो गया मैं 3 columns डाले और call SM4 ही डाले है क्यों क्योंकि 12 column की width है मेरी तो मुझे 444 ही डालना पड़ेगा इसी वज़े से मैं 3 डाले तो मैं refresh करता हूँ तो देखिए आपको 3 columns दिखाई देंगे और यह सही तर से हम लोग responsive बना सकते हैं और यह इसके पीछे का logic है समझ में आ रही बाद अभी यह media query ही यह media query का जो flow है वही logic है और इस तरीके से आप logic बना के आप कुछ की grid कुछ का grid system बना सकते हो तो यह वाला क्या कर रहा है 0 to 576 में अपला हो रहा है फिर यह class यहां से लेके यहां तक यह SM वाले जो class है वो 576 से लेके 768 तक अपला हो रहा है देखिए मैं यहां पर लिखता हूँ 576 to 768 actually 768 नहीं है यह अप ही है लेकिन जब तक आप इसका class अपला ही नहीं करते इसके आगे HTML में तब तक यह 572 अप जाता है ओके लेकिन जब आप MD लगाते हो SM के आगे तब यह होता है 768 तक यानि यह यहां तक ही सीमित रहे जाता है फिर यह वाला अपला होते जाता है यह फंड आ है और यह logic है इसके पीछे ठीक है तो यह कॉपी करना है और यह कॉपी करके यहां पर simple यह change होगा 768 से यहां पर हो होगा 992 से क्या है नीचे 1200 है और यहां पर 1200 से यहां पर अप होगा क्योंकि आगे इसके media queries available नहीं है simple है तो देखिए और एक बार मैं आपको final एक बार दिखाता हूँ जैसे अब हम लोग ने क्या किया है यहां पर container डाला है को डाला है फिर हम लोग SM444 डाना है ठीक है अब मैं जाता हूँ रिफरेश करता हूँ 320 में तो देखिए आपको यह 100 परसंट ही दिखाई देगा यह आपके जो call SM4 है वह 100 परसंट दिखाई देगा विकाज आपने column SM डाला है इसी वज़े से लोग call SM यूज़ करते हैं जब भी आप bootstra 3 बनाते हो या फिर हम लोग जो custom बना रहे हैं वो हम लोग SM यूज़ करेंगे करेक्ट SM से क्या होगा 576 से आगे तक वही class लेते जाएगा फिर आगे अगर मुझे जरूरत पड़ती है तो मैं change कर सकता हूं देखिए तो यह 576 से आपको 3 3 3 दिखाई देगा यानि 4 4 4 दिखाई देगा call 4 की जो width है 33% और वो प्रॉपर तरीके से डिवाइड होती है इसी से डिवाइड करने पर ही वो प्रॉपर तरीके से काम करती है ठीक है तो यह 4 4 4 हो गया फिर मैं इसके आगे जाता हूं क्या है 768 तो मैं 767 तक भी आपको सेम दिखेगा जैसे आप 768 करोगे तो भी आपको सेम ही दिखने वाला है 4 4 4 दिखने वाला है क्योंकि 760 वाले class अप प्लाई नहीं किया है अगर मुझे अप्लाई करना है तो मैं कर सकता हूं तो मानलो मुझे अपलाई करना है पहले वाले Cool reporter को यहाँ पर करना है difficult करना है तो मैं यहाँ वह एड़्वी कर सकता हूं तो यहां पर 8 कर सकते हो अगर ऐसा कुछ चाहिए आपको, लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं चाहिए तो आपको proper calculate करके divide करनी है चीजे, तो यह चीज़ आपको सिर्फ ध्यान में रखनी है, ठीक है, तो यह होता है media queries, चलो और थोड़ा सा हम लोग यहां पर डाल के थोड़ा test कर यहां सा column change कर लेते हैं, यहांपर मैं सिर्फ दो column डाल देता हूं, और मैं MD डालता हूं और यह पहला रो है और यह दूसरा रो है इसमें हम लोग थोड़ा सा नमबर डालते हैं यह टू डाल देते हैं यहाँ पर तो आपको चीज़े समझ में आ जाएंगी यहाँ पर भी मैं टू डाल देता हूं ठीक है अब देखिए मैं रीफ्रेश करता हूं हम लोग जाते 320 पे पहल रहेगा जैसे 576 लिखता हूं है और हम लोग ने क्या लिखा था इसमें नीचे जो टू है वो 66 है यानि यह SM भी नहीं है यह सीधा MD है MD का मतलब यह 768 से आगे से 50-50 परसंट में डिवाइड होगा लेकिन तो इससे पहले क्या होगा फिर वह 100 परसंट ही रहेगा देखिए अब नीचे जाओगे तो यह आपको 100% में अभी दिखाई देगा जो कि आपके मोबल में भी देखिए अंदर जाओगे तो 100% है आप बाहर भी आओगे तो भी 100% है कहा तक दिखेगा is 677 तक यह आपको ऐसे ही दिखाई देगा देखिए ओके तो अब आप 768 करोगे इसको तभी ये दो में डिवाइड हो जाएगा, अब ये डो में डिवाइड हो चुका है, याने 50-50% इसको width अपलाई हो रही है, इसके column पे आप जाओगे तो आपको पता चल जाएगा, MD6 पे आप जाओगे देखिए, यहाँ पर max width 50% और ये वाला max width 50%, तो ये ऐसा कुछ काम करता है, और एक चीज यहाँ पर देखिएगा, आपके container को भी यहाँ पर width अपलाई हो जाती है, यह भी ध्यान में रखनी वाली चीज है, अभी मैं 320 में जाता हूँ फिर एक बार, आप आपको यहाँ पर container कहीं पर दिखाई नहीं देखिए, आपर class width आपको दिखाई नहीं देखिए, 100% ही है, ठीक है, क्योंकि उसको width अपलाई नहीं है, तो जैसे आप 576 करोगे, automatically container को width आजाएगी 546 देखिए यहाँ पर, इसको मैं temporary यहाँ पर background red डाल देता हूँ, आपको स आपको यह 546 width अपलाए होगी, क्योंकि हम लोग ने लिखाया minimum width 576 में, आप क्या करिए, यह container के जो width 546 ही रखी है, तो यह 767 तक, यानि 767 तक, यह actually एसा है, देखिए, 991 तक, ओके, और यह 1199 तक, ओके, ऐसा होने होला है, तो यह क्या बोलता है, कि 767 तक यही width अपलाए ह होगी, जैसे मैंने देखाए कि 767 तक यही width अपलाए हो रही है, जैसे मैं एक number बड़ा देता हूँ, देखिए, इसके width चेंज हो जाएगी, 738 हो जाएगी, देखिए, यहाँ पर, ओके, तो अगर मैं इसको फिर से लिखता हूँ, मैं refresh करता हूँ, और यहाँ पर फिर से ल लिखाए देगी, 991 तक, 738, अब आप 2 करोगे, तो वो width भी आपकी बढ़ती जाएगी, देखिए, यहाँ पर, 992 की width लग रही है, अब माइनस करोगे, तो देखिए, 738 लगेगे, फिर आगे जाके, 962 लगेगे, जो कि 992 वाली container की width है, वैसे ही, आप 1200 में जाएगे, तो उसमें भी 1170 अपलाए होगी, तो container को भी width अपलाए होती जाती है, media queries में हम लोग ने लिखाए इस कारण, ठीक है, और 576 के अंदर वो 100% हो जाती है, विकोज इसको width अपलाए नहीं है, और उसका default browser जो होता है, वो 100% का का काम करता है, यानि display block का का काम करता है, ओके, तो ब हम लोग custom grid system बनाते हैं, तो I hope guys आपको ये समझ में आया होगा, अगर फिर भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो मुझे आप comment box में पूछ सकते हैं, उसका answer में आपको जरूर दोंगा, तो बस guys इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं, आगले वीडियो में, thanks for watching.